Yes, students, today we will start our lesson 23, our rural governance. Governance. अब Rural GovernanceCh का मतलब क्या होता है? रूरल का मतलब गांव और गवर्नेंस मतलब गांव का शासन। अब जैसे आपको पता है कि आ, सबसे छोटी जो यूनिट है वो गांव होती है, गांव के बाद टाउन आते हैं, ठीक है, ब्लॉक आता है जो, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, फिर उसके बाद जो है स्टेट्स आते हैं, फिर हमारी पूरी कंट्री आती है, तो ऐसे धीरे धीरे। तो उसी तरह अब जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में हमारे मोदी जी बैठे हैं, तो मोदी जी क्या करते हैं, मोदी जी को ये तो है नहीं है कि वो यहाँ पर आएंगे और गाँव के मसले भी सुलझाएंगे, ठीक है, वो स्टेट गवर्नमेंट है और सॉरी फिर उसके बाद जैसे नीचे आ जाते हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आ जाते हैं, स्टेट लेवल के बाद, तो इस तरीके से गवर्नमेंट जो है वो चलती है, ठीक है। अब यहाँ पर हम सबसे पहले समझेंगे कि Rural GovernanceCh है क्या चीज़। The issues and problems of an area can be understood better by the local people. अब जो प्रॉब्लम्स हैं या इश्यूज़ हैं किसी भी एरिया के, वो वहाँ के जो लोकल पीपल है, जो वहाँ पे रहते हैं, उनके द्वारा अच्छे से समझी जाती है। Therefore the solution of the local problems must be left to the people themselves. इसीलिए लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं उनका सोल्यूशन लोग खुद अच्छे से निकाल सकते हैं। They would sit together at a common place. वो जो है वो एक कॉमन प्लेस, जैसे हम कहते हैं ना गांव में पंचायत होती है, कहाँ पे होती है, जैसे कोई चौपाल होती है या कोई बड़ा सा बरगद का पेड़ होता है उसके नीचे होती है, तो वो बैठ जाते थे, डिस्कशन करते थे और फिर सॉल्यूशन फाइंड आउट करते थे अपनी डे टू डे प्रॉब्लम्स का। ये पुराना मेथड ही था शुरू से ही हमारा। Since they govern their affairs themselves, their system is rightly named as local self government. और ये जो है, अब जिस तरह सभी बैठ के एक ही मसले पर बात करते हैं और फिर सोल्यूशन निकाल लेते हैं, तो इस सिस्टम को हम लोकल सेल्फ गवर्नमेंट कहते हैं। यानी छोटे छोटे बात, बातों के लिए इंतज़ार नहीं करना पड़ता, कोर्ट के चक्कर नहीं काटने पड़ते, वहीं पे सोल्यूशन हो जाता है। तो इस तरह की गवर्नेंस को हम रूरल, Rural GovernanceCh कहते हैं, ठीक है। उसके बाद है self governing bodies in rural areas. Rural areas के अंदर जो सेल्फ गवर्निंग बॉडीज़ हैं, यानी अपने आप जो निर्णय लेती हैं अपने रूरल लेवल पे, वो रूरल लेवल पे अपने आप निर्णय का लेने का मतलब ये नहीं है कि बंदा हर कोई, वो एक बॉडी होती है, लोग चुनते हैं उनको, गांव के बड़े होते हैं या जो भी हैं, तो वो फिर निर्णय लेते हैं। ये पुराने टाइम में प्रथा थी, अब जो है अब ये एक सिस्टम बन गया है और इसके थ्री लेवल्स हैं। सेल्फ गवर्निंग बॉडीज़ के थ्री लेवल्स है। सबसे पहले आता है gram panchayat at village level, सबसे छोटा लेवल है विलेज लेवल, उसमें आता है gram panchayat, फिर है ब्लॉक समिति और पंचायत समिति, ये ब्लॉक लेवल पे हो गया, और फिर जिला परिषद और जिला पंचायत, ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो गया। अब आपको अच्छे से पता है सबसे पहले आता है हमारा गांव, जैसे ये हो गया हमारा गांव हो गया मान लिया भुन्ना, ठीक है। उसके बाद भुन्ना से बड़ा कौन सा हो गया, भुन्ना से बड़ा हो गया हमारा ब्लॉक। अब देखो भुन्ना ही ब्लॉक है यहाँ तो मान लिया। अब आप डुल मान लिया एक गांव ही लगा लो आपका, जैसे डुल, डुलट से आप बहुत सारे बच्चे आते हैं तो डुलट लगा लो आप, ठीक है, कि डुलट गांव है तो डुलट के बाद आ गया भुन्ना और भुन्ना के बाद आ गया फतेहाबाद। तो ये तो हो गया विलेज लेवल पे, ये हो गया ब्लॉक लेवल पे और ये हो गया डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। समझ आया? सबसे छोटा ये, उससे बड़ा ये और उससे बड़ा ये। तो इस तरीके से ये सिस्टम अब चलता है तीन लेवल्स में, gram panchayat विलेज लेवल पे, ब्लॉक समिति या पंचायत समिति। पंचायत समिति और gram panchayat में फ़र्क है बेटा। gram panchayat सबसे छोटा है, पंचायत समिति या ब्लॉक समिति। समिति जब पीछे वर्ड आ जाएगा तो वो पंचायत से बड़ा बन जाएगा, ये ब्लॉक लेवल पे होता है, ठीक है। और जिला परिषद या जिला पंचायत ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है। अब ये देखिए, this three tier system is called Panchayati Raj system. और ये जो तीन लेवल्स हैं, इन लेवल्स को हम कहते हैं पंचायती राज सिस्टम। फिर उसके बाद आती है हमारी सबसे पहले gram panchayat. अब हमने यहाँ पे क्या किया, सबसे पहले हमने देखा कि यहाँ पे पहला लेवल है gram panchayat. तो अब हम सबसे पहले gram panchayat के बारे में ही पढ़ेंगे कि gram panchayat क्या है। The gram panchayat is the oldest system of local self government. जो gram panchayat है वो सबसे पुरानी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है इन इंडिया, इंडिया के अंदर। The word panchayat means assembly of five. Panchayat, पंच का मतलब, पंच का मतलब पाँच, तो पाँच जो पंचायत है उसका मतलब है असेंबली ऑफ फाइव, यानी कि पाँच लोगों की असेंबली। तो उसमें पांच होते हैं, एक सरपंच होता है, पांच पंच होते हैं, जो सरपंच से छोटे होते हैं, सरपंच, सरपंच की हेल्प, हेल्प करने के लिए। It is there since Vedic age, और ये हमारे देश में वैदिक एज, जो वैदिक परंपरा है तभी से चला आ रहा है, ठीक है। There is gram panchayat in village, every village. जो gram panchayat है वो हर एक विलेज के अंदर होती है। In case of very small village, अगर विलेज बहुत छोटा है, there is common और combined panchayat for two और थ्री विलेजेस। तो दो या तीन विलेजेस के लिए एक कंबाइंड पंचायत होती है, ठीक है। Number of members according to the population of the village, और जो उसके मेंबर्स होंगे, जो पंचायत के जो मेंबर्स होंगे वो जो गांव की जो पॉपुलेशन है उसके अकॉर्डिंग होंगे। अब देखो अगर गांव में ज़्यादा से ज़्यादा सौ ही घर हैं तो पंचायत में मेंबर थोड़े ही होंगे। अगर गांव की जनसंख्या ज़्यादा है, बहुत सारे हैं, तो फिर मेंबर भी ज़्यादा होंगे। तो ये विलेज की जो पॉपुलेशन है उसके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद है number of panch is always an odd number. जो पंच होते हैं, जैसे सरपंच तो एक ही होता है, लेकिन जो पंच होते हैं उनका जो नंबर होता है वो हमेशा ओड होता है, जैसे पाँच, सात, नौ, ग्यारह कुछ भी, ठीक है। Panch are directly elected for a fix term of five years by the members of gram sabha. अब जो पंच हैं वो कौन बनाता है उनको, यानी कि जो भी पंच है, पाँच सात नौ जितने भी बंदे होंगे, उन बंदों को कौन इलेक्टेड, कौन इलेक्ट करता है, कौन चुनता है उन बंदों को? जो gram sabha होती है, gram sabha के जो मेंबर्स होंगे वो पाँच साल के लिए चुनते हैं। अब देखो हमारे देश में सरकार चाहे कोई भी हो, टर्म उसकी पाँच साल ही होती है, ठीक है। तो वही चीज़ इनके साथ है, जो पंचायत है उनके मेंबर भी जो होते हैं वो पाँच साल के लिए ही चुने जाते हैं। अगर अच्छा काम करते हैं तो पाँच साल के बाद दोबारा से चुन लिए जाते हैं। अब gram sabha, अभी आपने पीछे पढ़ा कि जो मेंबर है वो gram sabha द्वारा चुने जाते हैं, तो अब ये gram sabha क्या है? अब देखिए, general body of the village, ये गांव की एक जनरल बॉडी होती है। Man and women above eighteen years form the gram sabha. जो भी गांव के अठारह साल से ऊपर के जो वोटर्स होते हैं, देखिए आपको वोटर कार्ड तभी मिलता है जब आप अठारह साल से ऊपर के हो जाते हैं, ठीक है। तो उसमें चाहे आदमी हो चाहे औरत हो, वो जो अठारह साल से ऊपर हैं वही gram sabha बनाते हैं। इलेक्ट, ये जो है इलेक्ट मेंबर ऑफ gram panchayat, ये जो gram sabha है, फिर जब gram sabha बन जाती है उसके जो मेंबर होते हैं वो फिर क्या करते हैं, वो gram panchayat के मेंबर्स को चुनते हैं। एंड इट्स प्रधान और हेडमैन नोन एज सरपंच, और उसका हेडमैन चुनते हैं जिसको हम सरपंच कहते हैं। पांच को पंच कहते हैं, एक को सरपंच कहते हैं। सरपंच यानी कि पंचों का सरताज। Holds meeting twice a year, कम से कम एक साल में दो बार मीटिंग जरूर होती है gram sabha की। Takes important decisions about the welfare and development of the village which are implemented by gram panchayat. और जो gram sabha होती है वो क्या करती है, जो गांव के कल्याण के लिए, उसके सुधार के लिए डिसीजन लेती है और इम्प्लीमेंट उसको gram panchayat करती है। यानी कि gram sabha सिर्फ डिसीजन लेती है और gram panchayat उसको इम्प्लीमेंट करती है। Approve the annual budget of gram panchayat, और जो gram panchayat जो बजट बनाती है उसको अप्रूव भी gram sabha ही करती है। जैसे हमारे होते हैं ना विधानसभा, राज्यसभा, लोकसभा, बिल पास करते हैं, बजट पास करते हैं, उसी तरह ये होती है, ये भी गांव के बजट, जो पंचायत का बजट है वो पास करती है। One panchayat secretary to assist the elected members in administration who is a permanent government employee. अब एक पंचायत सेक्रेटरी होता है जो कि जो ये मेंबर होते हैं gram panchayat के, इन इनकी हेल्प करने के लिए वो रखा जाता है पंचायत सेक्रेटरी, जो परमानेंट गवर्नमेंट एम्प्लॉय होता है, यानी कि इसकी पोस्ट निकलती है गवर्नमेंट, उसे तो क्या है चुना जाता है। जो gram panchayat और gram sabha के मेंबर्स हैं उनको तो हम इलेक्टेड यानी कि हम उनको चुनते हैं, ठीक है, और वो भी सिर्फ पाँच साल के लिए। हो सकता है अगर वो उन पाँच सालों में अच्छा काम ना करें तो अगली अगली बार हम कोई और ही बना दें, यानी कि वो जो सरपंच या पंच एक बार बनेंगे वो परमानेंट नहीं होते हैं।
ठीक है, वो सिर्फ पाँच साल के लिए ही चुने जाते हैं, उसके बाद वो बदले भी जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो पंचायत सेक्रेटरी होता है वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय होता है, उसको हम नहीं चुनते, उसको गवर्नमेंट लगाती है। इसके बाकायदा एग्जाम होता है, इसका रिटन टेस्ट होता है, इंटरव्यू होता है और फिर इसको सिलेक्ट किया जाता है, जैसे बाकी नौकरी सिलेक्ट होती हैं, ठीक है। तो पाँच साल के बाद अगर हमारा पंचायत का सिस्टम यानी कि जो सरपंच और पंच हैं अगर वो बदल भी दिए जाते हैं तो पंचायत सेक्रेटरी वही रहेगा, ठीक है, पंचायत सेक्रेटरी चेंज नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद है functions of gram panchayat. अब gram panchayat के क्या-क्या फंक्शंस हैं, क्या-क्या करती है gram panchayat. Provision of clean drinking water, गांव में साफ ड्रिंकिंग वाटर का प्रोविज़न करती है, सैनिटेशन है, पब्लिक हेल्थ है, एनिमल हस्बेंड्री है, प्लांटेशन ऑफ ट्रीज है, फिर construction and maintenance of village है, village road, street light, public well, public wells हैं, टैंक्स हैं और अदर पब्लिक प्लेसेस, ये सारा। Supervision of work of government servants, जैसे पुलिसमैन है या worker of primary health centre, जैसे ये जो हमारे होते हैं ना, आपने ये नर्स वगैरह देखी हैं जो लगी हुई हैं यहाँ पे सी एच सी में, तो ये सब कुछ जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स होते हैं, जो प्राइमरी के टीचर्स होते हैं, उन सब का काम देखना भी इनका gram panchayat का काम होता है। Supply of quality seeds and fertilizers, जो बीज और खाद वगैरह है इनकी सप्लाई की क्वालिटी भी देखती है, अच्छी क्वालिटी के आए मतलब। Organisation of fairs and festivals, keeping record of birth, यहाँ पर सॉरी ये शेयर्स नहीं है, ये फेयर्स हैं, फेयर, फेयर होता है ना गांव में मेले वगैरह होते हैं, तो वो देखती है फेस्टिवल और मेले वगैरह, ये शेयर्स नहीं है। Keeping record of birth and death, और डेथ का बर्थ का रिकॉर्ड रखना। Provision of centre of adult literacy, और जो एडल्ट लिटरेसी है जिसको हम कहते हैं ना कि वयस्क शिक्षा, उसका प्रोविज़न भी ये करती है। अब इतना सब कुछ करने के लिए उसको पैसे की ज़रूरत तो पड़ेगी, तो ये है उसके सोर्सेज ऑफ इनकम, यानी उसकी इनकम कहाँ से आती है। सबसे पहले हाउसेस के ऊपर जो टैक्सेस होते हैं, मार्केट प्लेसेस के ऊपर जो टैक्सेस हैं, ओपन स्पेसेस को यूज़ करता है पंचायत का, ज़मीन अगर पंचायत की है उसको यूज़ करता है तो उसके ऊपर जो टैक्स लगता है एक तो वो उसका इनकम है। दूसरी बात, ग्रांट्स और aid from the government, government जो उनको ग्रांट देती है, कोई भी हेल्प करती है वो। और तीसरी बात, लोन्स फॉर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स, कभी-कभी जो gram panchayat है वो लोन भी लेती है अपनी गांव की डेवलपमेंट करने के लिए। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपने gram panchayat के पढ़-, के बारे में पढ़ी। आगे हम ब्लॉक समिति और डिस्ट्रिक्ट लेवल के बारे में पढ़ेंगे। आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। और आप, ये मैंने सिर्फ पीपीटी बनाई है ताकि लंबी वीडियो ना बने और सारे पॉइंट इंक्लूड हो गए हैं इसमें। आपको लेसन ज़रूर पढ़ना पड़ेगा, इसीलिए आप लेसन पढ़ें और उसके बाद हम आगे करेंगे।